सीधा सीधा मैं इसीलिए वो सर्वेज की, इंटरनल सर्वेज की बात कर रहा हूं, ABP NEWS सी वोटर सर्वे की ही बात नहीं है। ये पॉलिटिकली प्रूडेंट लग रहा है कि भाई 24 में हमें इतनी संख्या लानी है और बिहार का पुट ज्यादा बड़ा होना चाहिए। खेल यही है ना प्रकाश?
बिल्कुल ये सही बात है कि 2024 के मद्देनज़र ही ये सारा सारी कवायद की गई है। एक बात तो तय था कि Nitish Kumar India गठबंधन से नाराज चल रही चल ही रहे थे, क्योंकि संयोजक पद को लेकर के जो सवाल उठ रहे थे वो देर से उन्हें ऑफर किया गया। उन्हें उम्मीद थी कि लालू यादव कुछ न कुछ ऐसा करेंगे, उनके समर्थन में बोलेंगे, लेकिन मीटिंग में उन्होंने कभी प्रस्ताव नहीं दिया। और पीछे से ये भी बात आई कि जब Nitish Kumar के नाम को सामने करने की बात आई तो किसी ने बताया कि लालू यादव ने, कांग्रेस पार्टी के ही बड़े नेता ने बताया कि लालू यादव ने मना कर दिया, इनकार कर दिया, बोला कि अभी इस पर कोई चर्चा नहीं की जाएगी। तो ये सारी जानकारी Nitish Kumar तक पहुंच रही थी। सबसे बड़ी वजह यही रही। और दूसरी वजह, Nitish Kumar ये जानते हैं अच्छी तरीके से कि उनकी पार्टी के लोग कभी नहीं चाहते थे कि वो महागठबंधन में जाएं। उन्होंने खुलकर दो शख्स का नाम लिया था, एक ललन सिंह और एक विजेंद्र यादव। भरी सभा में उन्होंने कहा था कि यही दोनों लोग गठबंधन में लेके आए हैं। तो अब ललन सिंह पहले किनारे कर दिए गए, उसके बाद फिर विजेंद्र यादव। हालांकि पॉलिटिक्स के तहत ये सब हुआ, ऐसा नहीं आपसी सहमति से ललन सिंह हटे हैं।
नहीं नहीं, अब ये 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 देखिए, नहीं नहीं प्रकाश, ये तो अब आप अपनी सहूलियत के हिसाब से JDU कोई भी सफाई देती रहे तो किसने कहा था कि 2022 में सितंबर के पहले हफ्ते में, मुझे अच्छी तरह ध्यान है, दिल्ली के लिए रवाना हुए, तमाम विपक्षी दलों के नेताओं से मिले और जी हम बहुमत नहीं आने देंगे, 200 नहीं आने देंगे, फिर 100 भी नहीं पार करने देंगे।
तो ये ये भी बात साफ हो गई थी उसी समय में कि Nitish Kumar अब कुछ ना कुछ करेंगे।
वो तो Nitish Kumar कह रहे थे ना, तब समझ में नहीं आ रहा था कि नहीं खेल हो रहा है कुछ, या यहाँ पर हम ठीक नहीं है, हम तो बीजेपी के दरअसल नेचुरल अलाय हैं।
देखिए, Nitish Kumar एक एक कदम को नाप तौल के फूक फूक के रख रहे थे। उन, उन्हें यह दिखाना था नरेंद्र मोदी को कि देखो अगर तुम मुझे तंग कर रहे हो, मुझे अपनी अपने यहाँ पर देख कहाँ से शुरू हुई। देखिए, जब सुशील मोदी को हटा दिया गया, नंदकिशोर यादव को स्पीकर नहीं बनाया गया 2020 विधानसभा चुनाव के बाद, तभी से Nitish Kumar ये समझ बैठे थे कि बीजेपी हमें खत्म कर देगी और नए नए लोगों को बिठा दिया। उसके बाद उनके खिलाफ में बयानबाजी होने लगी।
तो वो अब नहीं करेगी उसकी क्या गारंटी?
तो Nitish Kumar उसी हिसाब से अपना सारा कदम बनाने लगे।
तो ये अब करेगी, अब कर देगी बीजेपी, इसकी क्या गारंटी है कि नहीं करेगी?
देखिए, वही यही तो यही तो सवाल उठता है ना कि Nitish Kumar की डील आखिर हुई क्या है, कब तक के लिए वो सीएम रहेंगे, क्या 2025 तक के लिए रहेंगे, उसके बाद क्या होगा। फिलहाल Nitish Kumar के पास जो सामने बात थी वो ये थी कि India गठबंधन को उन्होंने बनाया है, न खेलेंगे न खेलने देंगे, यानी हमको आपने न चेहरा बनाया न संयोजक बनाया, कोई जगह नहीं दी, तो ऐसे में हम तो खुद ही खराब होंगे ही, लेकिन आपको भी खराब कर देंगे, आपका भी खेला नहीं करने देंगे।
खेल बिगाड़ देंगे, खेला करेंगे और खेल को बिगाड़ देंगे। पर खेला होना बाकी है, तेजस्वी अभी भी ये कहते नजर आ रहे हैं, बस उम्मीद कर रहे हैं या कुछ है उसमें दम।
जी बिल्कुल। देखिए Tejashwi Yadav अप, अपनी तरफ से देखिए Tejashwi Yadav अपनी तरफ से भरसक कोशिश करेंगे कि अगर उनको मौका मिलेगा तो फ्लोर पे कुछ ऐसा करें, जब विश्वास मत लेने के लिए Nitish Kumar जाएंगे तो उस वक्त हो सकता है कि कुछ ऐसी बातें करें जिससे कि नुकसान हो जाए इस नए गठबंधन को, एनडीए को, लेकिन ऐसा कुछ दिखता नहीं है क्योंकि उनका अध्यक्ष रहेगा ही नहीं। जब तक स्पीकर नहीं रहेगा किसी किसी दल का, तब तक उसके हाथ मजबूत नहीं होते हैं।
एक और खबर आ रही है बीजेपी की, छोटा सा जवाब चाहूंगा प्रकाश, बीजेपी की कल फिर बैठक होने वाली है, आज बैठक हुई, कल फिर बैठक है।
स्पीकर नहीं, गवर्नर नहीं, केंद्र में सरकार। जी हाँ बिल्कुल, ये औपचारिक बैठकें होंगी अब।
हाँ,
देखिए विधानमंडल दल विधानमंडल दल की बैठक होती है, ये औपचारिक बैठक बैठक होती है। जैसे Nitish Kumar ने विधायक दल की बैठक बुलाई है, विधानमंडल दल की बैठक होगी, उसके नेता चुने जाएंगे, उसी तरह से बीजेपी भी बुलाएगी, फिर बीजेपी उसमें प्रस्ताव लाएगी, जब Nitish Kumar इस्तीफा दे देंगे, फिर इस्तीफा देकर वापस आएंगे, फिर पूरा एनडीए एक साथ बैठेगा, फिर उसके नेता Nitish Kumar चुने जाएंगे, उसके बाद वहां से फिर राजभवन जाएंगे, फिर दावा पेश करेंगे, फिर राज्यपाल उन्हें बुलाएंगे शपथ ग्रहण के लिए, तारीख समय देंगे कि कितने बजे होगा।
तो मतलब कल इस्तीफा हो जाएगा या बिना इस्तीफे के भी नई सरकार कल बनती दिखाई देगी, अब यह तय माना जाए प्रकाश?
तो ये जो एक प्रक्रिया है, बिल्कुल इस्तीफा देना ही होगा मेरे ख्याल से, इसलिए क्योंकि Nitish Kumar जिस गठबंधन के वो नेता चुने गए थे, अब वो नेता रहेंगे नहीं, तो जाहिर है कि उन्हें उस वहां से हटना पड़ेगा और फिर नए गठबंधन के नेता चुने जाएंगे और इस मायने में उनको इसी रूप में फिर से क्लेम करना पड़ेगा, जाके दावा पेश करना पड़ेगा राज्यपाल के पास। तो ये एक वैधानिक प्रक्रिया है जिसको समझना होगा।
और यहां पर एक और खबर आ रही है, दूसरी तरफ से भी पलटवार हो रहा है, बैठकें तो हो रही हैं इधर, तो Lalu Prasad Yadav ने अपने सभी विधायकों को निर्देश दिया है कि अगले तीन दिन तक वो पटना में ही रहें।
हाँ, अगर।
तो लास्ट डिच एफर्ट्स भी क्या जारी हैं या डील सील हो गई है? कल जैसा अभिषेक जा कह रहे थे, अब आने वाले कल के बारे में क्या कहा जाए, पर आने वाला कल बड़ा दिलचस्प होने वाला है।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।